हेलो दोस्तों, welcome to online study point. तो ये लीजिए दोस्तों, आप सबकी डिमांड पर मैं लेकर आ गया हूँ करंट अफेयर्स का एक स्पेशल और इम्पोर्टेंट टॉपिक, वर्तमान में भारत में कौन क्या है अधिकारी। जितनी भी नियुक्तियां हुई दोस्तों जनवरी 2017 से लेकर अभी अगस्त 2017, पिछले एक साल की जितनी भी इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हुई हैं सारे इस वीडियो में कवर करूंगा दोस्तों। सारे इंपॉर्टेंट जो भी नियुक्तियां हुई हैं आप इस वीडियो के पूरा देख लेते हैं तो आपका एक भी क्वेश्चन इस टॉपिक से बाहर नहीं जाएगा। और आपको बता दूं कि इस टॉपिक से दोस्तों एक से दो क्वेश्चन प्रत्येक गवर्नमेंट एग्जाम, चाहे रेलवे का हो, SSC, teacher exam, police exam, UPPCS, PSC exam, कोई भी एग्जाम हो, आर्मी एग्जाम, तो इस टॉपिक से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है वर्तमान में कौन क्या है। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में जो है तो क्वेश्चन के साथ साथ बहुत ही अच्छा एक्सप्लेनेशन भी करूंगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट शेयर करूंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके प्लीज़ दोस्तों शेयर जरूर कर दीजिए अपने मित्रों के साथ, दोस्तों के साथ, फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि ये वीडियो सभी के साथ पहुँच जाए जिनका भी आगामी एग्जाम होने वाला है रेलवे एलपी का, उनको मदद हो सके। इतना सपोर्ट आप जरूर करिएगा। और वीडियो पसंद आया, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, तो एक लाइक जरूर कर दिएगा दोस्तों, ताकि हौसला बढ़ता रहे और उत्साहवर्धन बढ़ता रहे। ठीक है, पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, मिस मत करिएगा, आपके एग्जाम के लिए रामबाण साबित हो सकता है। ठीक है दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो आप उस लिंक पर भी क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के किए हुए। पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन होती है? रामनाथ कोविंद। ये तो बहुत सिंपल है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ उनसे रिलेटेड सारे एक्सप्लेनेशन बता देता हूँ कि राष्ट्रपति जो दोस्तों भारतीय संविधान के आर्टिकल 52 में पद का प्रावधान किया गया है। कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद बावन के तहत। ये आपको जानना जरूरी है, एग्जाम में पूछ लेता है। और भारत को जो राष्ट्रपति होता है भारत का प्रथम नागरिक होता है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों आपसे बता दूं कि जो है तो भारत के सर्वप्रथम पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इनका सर्वाधिक समय तक थे, बारह वर्षों तक थे। और राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम जो आयु होती है वो होती है पैंतीस वर्ष। क्या होती है? पैंतीस वर्ष होती है न्यूनतम आयु सीमा। ठीक है, और बता दें आपको दोस्तों जो रामनाथ कोविंद है क्रम में चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं भारत के, और इनका जन्म कानपुर यूपी में हुआ था। तो आपको क्रम याद रखना है कि कौन से नंबर के थे, तो थे चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति और जो तो कानपुर यूपी से हैं। और भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि बारह वर्ष तक सर्वाधिक समय तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। ठीक है, इसी तरह मैं प्रत्येक क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। स्किप मत करके लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज मिलने वाला है इस वीडियो से। और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो की PDF फाइल आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसमें क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। आप, आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी ये आपको PDF फाइल मिल जाएगी, तो telegram channel जरूर ज्वाइन करिएगा। चलिए अगला है, उपराष्ट्रपति वर्तमान में भारत के कौन है? तो वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू। ये भी बहुत सिंपल है, लेकिन इससे एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताता हूँ। जो उपराष्ट्रपति का पद का प्रावधान है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तिरसठ में दिया गया है।
और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बताता हूँ कि अनुच्छेद चौंसठ के तहत सिक्सटी फोर आर्टिकल सिक्सटी फोर के तहत जो राज्यसभा का पदेन सभापति होते हैं वो होते हैं भारत के उपराष्ट्रपति। कौन होते हैं? जो राज्यसभा के उपसभापति होते हैं, राज्यसभा के जो सभापति होते हैं पदेन होते हैं भारत के राष्ट्रपति, जो वर्तमान वेंकैया नायडू जी हैं। आयु सीमा इनकी भी पैंतीस वर्ष है, तो ये आयु सीमा पूछ लेता है कई बार कि कितनी उम्र होनी चाहिए उपराष्ट्रपति के लिए, तो पैंतीस वर्ष। और जो भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे वो थे doctor Radhakrishnan, doctor S Radha Sarvepalli Radhakrishnan थे भारत के पहले उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू जी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? तो दोस्तों दीपक मिश्रा जी। कौन है? दीपक मिश्रा जी वर्तमान में भारत के दीप वो मुख्य न्यायाधीश हैं। आपको बता दें कि सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचास में। ये क्वेश्चन भी पूछा जाएगा आपसे। और तो आपको बता दें दोस्तों जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं सर्वोच्च न्यायालय में, जो चीफ जस्टिस होते, एक चीफ जस्टिस तथा तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीस अन्य न्यायाधीश होते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेता है कि सर्वोच्च न्यायालय में कितने अन्य न्यायाधीश होते हैं? तीस होते हैं, ठीक है। इनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। यहाँ पे आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ जो आपका रेलवे, SSC और अन्य गवर्नमेंट एग्जाम में बार बार पूछा गया है कि भारत के पहले जो होते सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? वो थे हीरा लाल जे कानिया। कौन थे? हीरा लाल जे कानिया भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश थे, ठीक है। तो वर्तमान में कौन है? दीपक मिश्रा जी हैं, ठीक है। और नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। तो ये सारे फैक्ट आप नोट करते चलिएगा, आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे बहुत बार पूछे जाते हैं। अगला है वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो ओम प्रकाश रावत जी, ओ पी रावत जी, ठीक है। कौन है? ओम प्रकाश रावत जी, यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इंग्लिश में चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं। इनकी नियुक्ति कौन करता है? तो नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति, भारत का जो प्रेसिडेंट होता है नियुक्ति करता है मुख्य चुनाव आयुक्त की। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो वो थे दोस्तों सुकुमार सेन। कौन थे पहले मुख्य चुनाव आयुक्त? तो वो थे सुकुमार सेन। वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त दोस्तों ओम प्रकाश रावत। वहीं दोस्तों बात करें रेलवे बोर्ड के चेयरमैन की, तो वर्तमान में रेलवे बोर्ड के जो चेयरमैन है वो है अश्विनी लोहानी। कौन है? अश्विनी लोहानी जी। और वर्तमान में भारत के रेलवे मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी वर्तमान में भारत के रेल मंत्री हैं, ठीक है। रेल मंत्री कौन है? पीयूष गोयल जी। चलिए अगला देख लेते हैं जो वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर। कौन है? खेल मंत्री है राज्यवर्धन सिंह राठौर। अभी मैं देख रहा हूँ जो एलपी और अन्य एग्जाम हो रहे हैं, रेलवे एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है बहुत बार, तो इसको आप बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, एक रट लीजिएगा ये क्वेश्चन। अगला है दोस्तों रक्षा मंत्री। तो रक्षा मंत्री वर्तमान में भारत की निर्मला सीतारमन। कौन है? निर्मला सीतारमन वर्तमान में भारत की रक्षा मंत्री हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये बिल्कुल अगस्त 2018 तक की अपडेटेड लिस्ट है ये। इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, यदि आपको पसंद आए तो कहिएगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके हौसला बढ़ाइएगा। दोस्तों टारगेट रखते हैं इस वीडियो में बीस हज़ार लाइक्स का। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो लाइक करके ही जाएंगे। चलिए अगला है सेबी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? चेयरमैन। तो सेबी के वर्तमान अध्यक्ष अजय त्यागी। कौन है? अजय त्यागी। अब यहाँ पे सेबी का मतलब क्या होता है, ये एग्जाम में यहाँ पे पूछा जा सकता है। सेबी का फुल फॉर्म क्या होता है?
Securities and exchange board of India. क्या होता है सेबी का full form? Securities and exchange board of India SEBI का फुल फॉर्म होता है। और सेबी की स्थापना कब हुई थी ये आप इसके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सेबी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी और इसको जो तो पावर मिला था पूरी तरह से सेबी को उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। तो यहाँ पे आप दो फैक्ट याद रखिएगा, ठीक है। सेबी के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? अजय त्यागी जी। बैंक एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। अगला है नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो नीति आयोग के जो वर्तमान उपाध्यक्ष हैं वो राजीव कुमार। अब यहाँ पे नीति आयोग के बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। तो नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? National institute for transforming India. क्या है full form? National institute for transforming India. आपको बता दें नीति आयोग की जो स्थापना हुई दोस्तों योजना आयोग के स्थान पर की गई थी मोदी जी द्वारा एक जनवरी 2015 को। कब हुई थी? एक जनवरी 2015 को। और आपको बता दें कि नीति आयोग जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं भारत के प्रधानमंत्री। भारत के जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है, तो वर्तमान में मोदी जी हैं, ठीक है। तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष होना राजीव कुमार। चलिए अगला क्वेश्चन, नीति आयोग के सीईओ कौन है, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नीति आयोग के वर्तमान सीईओ अमिताभ कांत है। कौन है? अमिताभ कांत जो वर्तमान नीति आयोग के सीईओ हैं। बात करें लोकसभा अध्यक्ष की, वर्तमान में भारत के लोकसभा अध्यक्ष कौन है? सुमित्रा महाजन जी हैं, जो कि इंदौर से हैं, ठीक है। सुमित्रा महाजन जी इंदौर एमपी से लोकसभा अध्यक्ष कौन है? सुमित्रा महाजन जी। और लोकसभा उपाध्यक्ष कौन है वर्तमान में भारत के? तो वर्तमान में भारत के लोकसभा उपाध्यक्ष हैं एम थम्बी दुरई। कौन है? एम थम्बी दुरई। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको रट लेना है। अगला है लोकसभा के महासचिव कौन है? तो वर्तमान में लोकसभा की महासचिव हैं स्नेहलता श्रीवास्तव। कौन है? स्नेहलता श्रीवास्तव लोकसभा की वर्तमान महासचिव हैं, ठीक है। अगला दोस्तों भारत के महान्यायवादी कौन है? तो वर्तमान में भारत के महान्यायवादी हैं वो के के वेणुगोपाल। कौन है वर्तमान में भारत के महान्यायवादी? के के वेणुगोपाल वर्तमान में भारत के महान्यायवादी हैं, ठीक है। यानी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया कौन है? के के वेणुगोपाल। वहीं बात करें दोस्तों वर्तमान में भारत के वायुसेना अध्यक्ष कौन है? तो वो है बीरेन्द्र सिंह धनोवा। वायुसेना अध्यक्ष कौन है? बीरेन्द्र सिंह धनोवा। और नौसेना अध्यक्ष वर्तमान में सुनील लांबा जी। और बात करें थल सेना अध्यक्ष की तो वो है बिपिन रावत, ठीक है, बिपिन रावत जी। बात करें दोस्तों कैबिनेट सचिव की, जो वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव हैं वो हैं प्रदीप कुमार सिन्हा। कौन है? प्रदीप कुमार सिन्हा वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव। आपको बता दें भारत का सर्वोच्च कार्यकारी अधिकारी होता है और वरिष्ठ सरकारी अधिकारी होता है कैबिनेट सचिव होता है भारत का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन कौन है? दोस्तों एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन है रज, Rajnish Kumar. State Bank of India के वर्तमान चेयरमैन कौन है? रजनीश कुमार। और आपको बता दें कि एसबीआई से क्वेश्चन पूछा जाता है कि वर्तमान भारत का जो सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक यानी वाणिज्यिक बैंक है वो एसबीआई। एसबीआई की स्थापना हुई थी एक जुलाई 1955 को। कब हुई थी? एक जुलाई 1955 को। इसका मुख्यालय है मुंबई में। एसबीआई के वर्तमान चेयरमैन है रजनीश कुमार। बात करें आईबी की तो आईबी के वर्तमान अध्यक्ष हैं राजीव कुमार। आईबी क्या है? इंटेलिजेंस ब्यूरो, भारत की आंतरिक खुफिया एजेंसी है इंटेलिजेंस ब्यूरो। दोस्तों इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ सतासी में। कब हुई थी स्थापना? अठारह सौ सतासी में। ये जो मैं आपको स्थापना बता रहा हूँ, पहले अध्यक्ष कौन थे ये और इस, इनका कार्य क्या है, सब आपको याद रखना है, ये एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है बीएसएफ के अध्यक्ष कौन है? तो बीएसएफ के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो के के शर्मा। कौन है? के के शर्मा। बीएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है, अभी होता क्या है बीएसएफ? तो बीएसएफ फुल फॉर्म है border security force. Border security force स्थापना कब हुई थी? एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। बीएसएफ की स्थापना आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो बीएसएफ की स्थापना याद रखिएगा। बीएसएफ की स्थापना हुई थी एक दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को और वर्तमान अध्यक्ष कौन है? के के शर्मा। बात करें सीआरपीएफ की, तो वर्तमान में सीआरपीएफ के अध्यक्ष कौन है? वो है राजीव राय भटनागर। कौन है वर्तमान में सीआरपीएफ के अध्यक्ष? राजीव राय भटनागर। सीआरपीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? Central reserve police force. क्या होता है full form? Central reserve police force, यानी केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल। स्थापना कब हुई थी सीआरपीएफ की? ये हुई थी सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। कब हुई थी? सत्ताईस जुलाई 1939 को स्थापना हुई थी और भारत के गृह मंत्रालय के तहत ये जो सीआरपीएफ कार्य करता है। वर्तमान भारत गृह मंत्री आपको बता चुका हूँ राजनाथ सिंह है। वहीं बात करें यूपीएससी ने संघ लोक सेवा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ये अरविंद सक्सेना जी। यूपीएससी ने संघ लोक सेवा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अरविंद सक्सेना जी वर्तमान अध्यक्ष हैं। और ये यूपीएससी है दोस्तों, ये ए क्लास ऑफिसर हैं, जितने आईएएस, आईपीएस और आईएफएस होते हैं उनकी नियुक्तियां एग्जाम कंडक्ट करता है यूपीएससी। तो भारत का सबसे बड़ा आयोग है ये संघ लोक सेवा आयोग। वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अरविंद सक्सेना। अगला है दोस्तों इक्कीसवें विधि आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं बलवीर सिंह। कौन है? बलवीर सिंह वर्तमान में इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष हैं। अगला बात करें तो राष्ट्रीय महिला आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो ये है रेखा शर्मा। कौन है? राष्ट्रीय महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष रेखा शर्मा। इनकी अभी हाल ही में नियुक्ति हुई है। और इसकी राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना कब हुई थी दोस्तों? स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, जनवरी उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना हुई थी। बात करें एलआईसी की दोस्तों, तो एलआईसी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं वो हैं विजय कुमार शर्मा। कौन है? विजय कुमार शर्मा एलआईसी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। एलआईसी का दोस्तों life insurance corporation of India इसका फुल फॉर्म है। भारत की सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि भारत की सबसे बड़ी जीवन बीमा कंपनी कौन सी है? तो वो है एलआईसी और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। एलआईसी के अध्यक्ष वर्तमान विजय कुमार शर्मा। अगला है आरबीआई के गवर्नर कौन है? यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के वर्तमान गवर्नर उर्जित पटेल। आरबीआई का दोस्तों जो भारत का केंद्रीय बैंक है, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। ठीक है, आरबीआई के गवर्नर कौन है? उर्जित पटेल। अगला क्वेश्चन, लोक लोक लेखा समिति के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो यह मल्लिकार्जुन। ठीक है, लोक लेखा समिति का अध्यक्ष मल्लिकार्जुन है। बात करें सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो यह अशोक कुमार माथुर। ठीक है, सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष किसको बनाया गया? अशोक कुमार माथुर को। अगला है दोस्तों चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष दोस्तों वाई वी रेड्डी। कौन है? वाई वी रेड्डी। यहाँ पे इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन ये जो पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है एन के सिंह। कौन है? पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष है एन के सिंह। इनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति हर पाँच वर्ष बात करता है आर्टिकल 280 के तहत, 280 के तहत अनुच्छेद भारत की संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष है एन के सिंह, नियुक्ति करता है राष्ट्रपति पाँच वर्षों के लिए।
अगला है भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है वर्तमान में? तो है रवि शास्त्री। बात करें आईसीसी की तो आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष शशांक मनोहर। आईसीसी का फुल फॉर्म क्या है? International cricket council. वर्तमान अध्यक्ष शशांक मनोहर जो कि भारत से हैं। अगला दोस्तों सार्क के वर्तमान महासचिव कौन है? तो सार्क के वर्तमान महासचिव हैं अमजद हुसैन बी सियाल। कौन है? अमजद हुसैन बी सियाल सार्क के वर्तमान महासचिव हैं। बात करें मानव संसाधन विकास मंत्री की तो वर्तमान में भारत के मानव संसाधन विकास मंत्री दोस्तों वो है प्रकाश जावड़ेकर जी। कौन है? प्रकाश जावड़ेकर जी। अगला है दोस्तों भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष दोस्तों वो है नरिंदर बत्रा। कौन है? इंडियन ओलंपिक संघ के वर्तमान अध्यक्ष नरिंदर बत्रा हैं। अगला दोस्तों संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव कौन है? तो यूनो के जो वर्तमान महासचिव वो है एंटोनियो गुटेरस। कौन है? एंटोनियो गुटेरस हैं। नेक्स्ट है दोस्तों सेंसर बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? सेंसर बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष है प्रसून जोशी। कौन है? प्रसून जोशी। सेंसर बोर्ड के वर्तमान अध्यक्ष है प्रसून जोशी, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला दोस्तों जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। कौन है जीएसटी के ब्रांड एम्बेसडर? अमिताभ बच्चन। फिर दोस्तों वर्तमान में भारत के गृह मंत्री कौन है? आपको बता चुका हूँ, राजनाथ सिंह जी। बात करें विदेश मंत्री की तो ये सुषमा स्वराज जी वर्तमान में भारत की विदेश मंत्री हैं। ठीक है, वर्तमान में कौन है विदेश मंत्री? सुषमा स्वराज। नेक्स्ट है वित्त मंत्री अरुण जेटली हैं। ठीक है, अरुण जेटली वर्तमान वित्त मंत्री, लेकिन अभी कुछ दिनों पहले पीयूष गोयल को अतिरिक्त प्रभार दिया गया था क्योंकि इनकी तबीयत खराब है। ठीक है, बात करें वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री कौन होती हैं? निर्मला सीतारमन। कौन? निर्मला सीतारमन वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री हैं। बात करें भारत के जहाज रानी, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? यह नितिन जयराम गडकरी। अगला है दोस्तों लास्ट है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? तो यह जगत प्रसाद नड्डा जी। कौन है स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री? जगत प्रसाद नड्डा जी। ठीक है, तो ये थे दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट नियुक्तियां अध्यक्ष। I hope आपको ये सब पसंद आया होगा। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी डेली वीडियोस मिलती रहे मेरे चैनल से। आप बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, प्लीज़ इसे शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों आप हमारे Facebook page को जरूर लाइक कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे नोट शेयर करता हूँ। आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर लीजिए। सबकी लिंक जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आपको उस लिंक पर क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपको आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप लोग जल्दी सफल हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। ठीक है, प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। टेक केयर, आपका दिन शुभ हो। Happy Independence Day to all. जय हिंद, वंदे मातरम।